वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। प्यारे मित्रों, मैं आपका साथी Inderjit Singh. दोस्तों, कई लोगों के फोन आ रहे हैं जिज्ञासा के लिए, अपने सवालों के लिए, अपने की क्या है 22 तारीख, 22 फरवरी आप कर रहे हैं, इसका कोई मतलब है, क्यों करना चाहते हैं, और ऐसा पहले कितनी बार हो गया है और आप फिर कर रहे हैं। तो मुझे लगा कि मुझे ये बताना चाहिए। सबसे पहला जवाब, हमारे मित्रों ने कहा कि हम कई बार इस तरह के धरने प्रदर्शन कर चुके हैं, कुछ नहीं निकला। बिल्कुल लाख रुपए की बात कही आपने, बिल्कुल लाख रुपए की बात कही। इसलिए नहीं निकला कि जब भी हमने प्रदर्शन किया, जब भी हमने धरना दिया, तो हमारी गिनती वहां 30 या 40 लोगों की रही। हमने कड़कती ठंड के अंदर नग्न प्रदर्शन किया, हमने भूख हड़ताल करी, हमने हड़ताल भी करी, हमने गाड़ियां भी रोकी, हमने अपने आप को भी रोका, हमने ऐप भी अनइंस्टॉल किया, पर कामयाबी नहीं मिली। कभी इस बारे में सोचा है आपने? मैं आपको बहुत छोटा सा उदाहरण देता हूं। हमने अक्टूबर 2020 में एक छोटी से मार्च किया था, उसके हमें परिणाम मिले। आपके सामने है 14 तारीख को जो परिणाम आपको मिला, आपके जो चालान थे वो उनकी कीमत कितनी रही। सरकार ने हमारी बात मानी और उन्होंने चालानों को जीरो कर दिया। हमने कहा कि ये भी खत्म कर दो, लेकिन हमारे हमारे साथियों के साथ हमारा तालमेल नहीं, हम उनको बोलते ये भी मत भरो, ये बिल्कुल निरस्त हो जाएंगे, लेकिन उनको लगता है कि नहीं, शायद अगर मैंने ये काम ना किया तो मैं इस जमाने में सबसे पिछड़ा हुआ कहलाऊंगा। तो ये कारण है, मैं किसी भाई की आलोचना नहीं कर रहा, लेकिन जो हो रहा है वो बता रहा हूं। वो शक्ति थी 2200 गाड़ियों की, वो शक्ति थी एक सिस्टम की। आपको याद होगा कि सभी लोगों ने हमारे फेसबुक पेज को खोले रखा। हमने कहा था कोई भी निर्देश मिलेगा अपनी गाड़ी में बैठे रहें, इस निर्देश का फॉलो करें, और उसका नतीजा ये निकला कि आप सबने डिसिप्लिन दिखाया, आप लोगों ने एक अच्छा मैसेज दिया, आपको पुलिस ने वहां से हटा दिया, लेकिन आपको पता था कि हम एक फेसबुक से जुड़े हुए हैं, इसीलिए आप लोग कामयाब हुए और उसका रिजल्ट मिला। और अभी जो साथी कह रहे हैं ना कि रिजल्ट नहीं मिला, मैं दिलाता हूं रिजल्ट। मैंने अपनी बात ठोक कर कही है, इसका कारण है।
एक पुरानी कहावत मैं कई बार सुना चुका हूँ, बहुत से लोग सुना चुके हैं कि एक मंदिर में पास में एक तालाब था। पुजारी जी ने कहा कि हमें लगता है कि इसका शुद्धिकरण करना है और गाँव से हर आदमी अपने परिवार से, अपने घर से एक लोटा दूध लेकर आए। अब आप सभी लोग जानते हैं, सभी लोग ये जानते हैं, वो ले जाएगा, मैं पानी ले जाता हूँ, क्या फ़र्क पड़ता है। हुआ क्या, गाँव के गाँव ने, पूरे गाँव ने ये सोचा कि फलां ले जाएगा, फलां ले जाएगा, फलां ले जाएगा, अगर मेरा एक लोटा पानी उस तालाब में गिर जाएगा तो सारा गाँव तो दूध लेके आ रहा है, तो क्या फ़र्क पड़ेगा। और आपको जानकर यह हैरानी होगी और सत्यता है, ये सच्ची खबर है कि उस तालाब में एक बूंद दूध नहीं गया। क्योंकि सभी ने यह सोच लिया, क्योंकि सभी आपकी तरह ही सोचते हैं मेरे मित्र कि वो चला जाएगा, वो चला जाएगा। ये वो कौन है मैंने तो देखा नहीं आया। जैसे वो कहते हैं ना कि चार लोग कौन थे, वो ढूंढे नहीं मिले कि चार लोग क्या कहेंगे। आखिर में दिखते हैं जब अर्थी लेके जाते हैं वो चार लोग नजर आते हैं, उससे पहले कोई नजर नहीं आता। तो मंदिर के तालाब के अंदर जब दूध का लोटा हर परिवार ने डालना था, उस दूध के लोटे को किसी ने दूध नहीं डाला और उसके अंदर पानी डाला, तो सभी सोचते हैं कि ये कर लेगा, वो कर लेगा। हाँ दोस्तों, अगर आप लोग नहीं आएँगे ना, आप लोग 22 फरवरी को नहीं पहुंचेंगे, तो ये बात जो आप कह रहे हैं सत्य हो सकती है। आज हम लोग अपने घरों में बैठ के एक दूसरे पे आरोप तो लगा सकते हैं, आप लोग निंदा तो कर सकते हैं, लेकिन ये नहीं कहते कि कैसे होगा। और सभी लोग कहते हैं कि भगत सिंह नेक दिल था, भगत सिंह ने शहादत दी है, आज भगत सिंह पैदा होना चाहिए, पर पड़ोसी के घर में। ये कहते हो ना आप लोग कि मेरे घर में नहीं होना चाहिए। यहां हम कहते हैं कि हम सभी दुखी हैं, मेरी गाड़ी खड़ी है तो मैं कार्य कर रहा हूं ना, मेरे को तकलीफ है तो मैं कार्य कर रहा हूं ना। आज की समस्या जो है मेन, ये समस्या है कि हमारा नेटवर्क पूरा ना होना। आज आपने किसान यूनियन देखी है, दिल्ली के चारों तरफ बैठी हुई हैं, वो चार यूनियन या चालीस यूनियन हैं, लेकिन उन्होंने एक सिस्टम बना लिया, नीति एक है कि कानून वापस करवाने हैं, वो बैठ गए। आज हमारे साथ उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, कोलकाता, मध्य प्रदेश, गुजरात, तेलंगाना और अपना आंध्रा, सभी लोग जुड़ गए हैं, जम्मू कश्मीर, सभी लोग दिल्ली आ रहे हैं, लेकिन सभी लोग अपने अपने स्टेट में एक लड़ाई में हैं कि मैं बड़ा कि तू बड़ा।
ये बातें हम बाद में कर लेंगे। सबसे पहले हम अपना जो परेशानी है, सबसे पहला हमारा आज का तंत्र है, टैक्सी पॉलिसी बनाई जाए सुधारों के साथ, जो कि सभी राज्यों में लागू हो। नंबर दो, ऑल india टूरिस्ट परमिट का जो एक सीट से लेकर नौ सीट तक का आपने पच्चीस हजार का तुगलकी फरमान जारी कर दिया है, उस फरमान में सुधार किया जाए, पर यात्री के हिसाब से वहां टैक्स लिया जाए। अगर मेरी तीन सीट गाड़ी है तो तीन सीट का, अगर चार सीट गाड़ी है तो चार सीट का, अगर छह सीट या पांच सीट या सात सीट गाड़ी है तो सात सीट का टैक्स मुझसे लिया जाए। मैं बिल्कुल हाथ जोड़कर देने का। ये चीज सरकार भी कहती है कि कोई सुधार हो, हमने ऑब्जेक्शन दिए थे, लेकिन उन्होंने नजरअंदाज कर दिए कि हमारे कुछ बस वाले भाई वहां जाकर अपनी बसों का कार्य करवा के आ गए, लेकिन टैक्सी के बारे में उनके पास समय शायद नहीं था। कोई बात नहीं, हर आदमी को अपने अपने सामान की चिंता होती है। हमारा जो टाइम आया हम संभाल रहे हैं। दोस्तों, आपको लगता है कि आपकी टैक्सी जो ऑल india टूरिस्ट परमिट है वो पच्चीस हजार रुपये टैक्स नहीं दे सकती, तो आपको जरूर आना चाहिए और इस वीडियो को हर उस चालक, उस मालक तक पहुंचाना चाहिए जिसकी ऑल india टूरिस्ट परमिट है। अगला सवाल, ola uber, सभी का डिमांड है, लुट गए, मारे गए, बर्बाद हो गए, खा लिया, पी लिया, कुछ नहीं है। भाई आपने क्या किया? आपने जब लो रेट आए वो भी एक्सेप्ट कर लिया, इसलिए कि ड्यूटी नहीं मिलती। अरे भाई नहीं मिलेगी, उस रेट पे तो मत जाओ। हमारे कुछ साथीगण ये मैसेज देते हैं कि आप एक दिन एक ऐप डाउनलोड कर लो, दूसरा बोलता है उस दिन दूसरा कर लो, तीसरा कर लो। ये सिस्टम नहीं है। सिस्टम आपकी मजबूती है। संयुक्त संघर्ष समिति समस्त भारत की एक समिति है, परिवहन जगत की, जो परिवहन आयोग में पलटने जा रही है, चाहे वो चालक हो, चाहे क्लीनर हो, ड्राइवर हो, मालिक हो, स्पेयर पार्ट वाला हो, मैन्युफैक्चरर हो, पुलिस कर्मचारी हो, आरटीओ, डीटीओ, सभी इसके अंदर हम लाने जा रहे हैं। कोई भी जिला, कोई भी तहसील, कोई भी सब डिवीजन इससे बाहर नहीं हो पाएगा, क्योंकि अब हम लोग ये सोच बैठे हैं कि हम 12 घंटे काम करने के बाद अगर अपने बच्चों का, अपने परिवार का भरण पोषण नहीं कर सकते, तो हम सरकार को, जो उनके एमपीज हैं जो 5-5 लाख रुपया महीने की सैलरी लेते हैं, जो 2-2 लाख रुपया भत्ता विधायक लेता है, हम उनका भत्ता और विदाऊ भी नहीं देने देंगे। ये पैसा हमारा बढ़कर उनके पास नहीं जाएगा। अगर हमारी सुनवाई नहीं होगी तो कार्य उनको भी नहीं करने दिया जाएगा। अगर आप भाइयों को लगता है कि ऐसा होना चाहिए तो जितने मेरे भाई हैं टैक्सी ट्रेडर से जुड़े हुए, ऐसा कोई भी शख्स ना हो जो मंदिर के दूध वाली बात कर दे कि वो चला जाएगा, मेरे एक के ना जाने से क्या होगा। आप कामयाबी अगर चाहते हैं कि वाकई में कामयाबी मिलनी चाहिए, तो वहां पर ये कोई नहीं कहेगा संयुक्त संघर्ष समिति का धरना कामयाब नहीं हुआ। कोई पूछेगा तब क्या कहेगा, टैक्सी वालों का धरना बड़ा कामयाब हुआ, आज राजेवाल को कोई नहीं जाता, चडूनी को कोई नहीं जानता, सब लोग जानते किसान मोर्चा सफल है। आज किसी एक का नाम नहीं कोई जानता, आप में से भी नहीं जानते होंगे कौन राजेवाल है, कौन उग्राहा है, कौन कामरेड है, कौन दिनेश डॉक्टर है, कौन फलाना है, कौन नहीं जानते। हाँ, किसान मोर्चे के बारे में सब लोग जानते हैं। तो संयुक्त संघर्ष समिति वहां उनकी भी किसानों की है, हमारी भी है, और उसके अंदर जितनी देश भर की यूनियन है सारी शामिल हो जाओ। अपने मनभेद मतभेद भुला दो मेरे मित्रों। मेरे पास बहुत से लोगों के फोन आए जो आलोचना करते थे, उन्होंने कहा भाई साहब हम भी आपकी सपोर्ट में आएंगे। मैं कहा नहीं, मेरी सपोर्ट में नहीं, अपनी सपोर्ट में आप लोग आ रहे हो, क्योंकि रोजगार आपका भी तो है। कल एक मेरी मित्र से बात हो रही थी, वो कह रहा है सर मेरे पास एच आर अड़तीस भी गाड़ी है, मेरे पास कमर्शियल गाड़ी भी है, मेरे पास प्राइवेट गाड़ी भी है, मेरे पास फलां गाड़ी भी है। मैं कहा होगी भाई, बिल्कुल है, मैं मना नहीं करता, पर आपको पीड़ा क्या है? क्या आप अपनी पार्टी के लिए कार्य करते हैं? क्या आपको लगता नहीं कि आपको समाज के लिए कार्य करना चाहिए? क्या ये साझा कॉज नहीं है? क्या इस कॉज में किसी को बोलने का हक नहीं है? क्या आपको लगता नहीं कि इसका प्रतिनिधित्व आपको करना चाहिए? मेरे मित्रों, 22 फरवरी चलो दिल्ली का नारा आप सभी लोग अपने अपने फेसबुक पे, ट्विटर पे, ग्रुपों में सभी को फैला दिया जाए, जिससे कि आपकी कोई भी समस्या बातचीत ना रहे। तो आशा करता हूं मेरी इन बातों से आप सहमत होंगे। आपकी वीडियो की उम्मीद करता हूं, और जिन भाइयों पर ये वीडियो पहुंच जाए वो अपने इस ट्रेड में अगर प्यार करते हैं, मैं अपने इस ट्रेड को अपनी मां मानता हूं, तो अगर आप भी इस ट्रेड को अपना कुछ मानते हैं तो इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। जितना आप शेयर करेंगे ना, उतने आप कामयाब हो पाएंगे, उतना ही हमें सफलता मिल पाएगी। 22 फरवरी में दिन तो साथ रहते हैं मेरे मित्रों, पर अगर आप प्रयास करेंगे ना तो एक क्रांति आप ला सकते हैं। मुझे याद है एक वीडियो आया था, एक लड़की ने एक गाने के साथ में किसी को आंख मारते हुए दिखाया था। एक रात में करोड़ों लोग वीडियो पहुंच गया था, करोड़ों लोगों के पास। क्या हम अपने हर टैक्सी वाले पास वीडियो नहीं भेज सकते? सोचना आपका है, करना ना करना। अगर आप वहां नहीं आ सकते तो आपको आलोचना करने का अधिकार भी कोई नहीं देता। तो आशा करता हूं कि आप मेरी बात से सहमत होंगे। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह।